सरसा जिले में 16 वर्षे बच्ची लापता मामले खुले करके आक्रोसित लोगों ने जिले के कोशी चौक को किया जाम 28 अगस्त को नवालिक बच्ची जो लापता हो गई जिस लगकी के पिता का नाम सरोज जहा है पुलीस को आवेदन देकर बढ़ामदगी के लिए लगाई थी गुहार जिसके बाद पुलीस की तरफ से अब तक किसी तरह की कारवाई नहीं किये जाने के कारण आक्रोशित हो गए और पिता ने मधेपुरा निवासी राहुल कुमार मंडल पर अगवा कर लेने का अरुप लाया था समाज से भी मुकेश सिंग का कहना था कि देखी ये सरक जाम जो है लोगों का गुसा फुटा है पुलीस के खिलाब सहरसा की पुलीस की कारशली जो है बिल्कुल बिग्रेल है आप सो समय कोई भी कारवाई की उमीद ना करें सहरसा पुलीस से 28 ताडिक को एक नावागली लड़की कोसी परजेक्ट से अगवा करी गई फैर लाज हुआ और कोई भी पुलीस कारवाई करने से हिसकती रही और इसका नतीजा यह हुआ कि जिस लड़के ने लड़की को अगवा किया था उसके तमाम परजन बोरा बिस्तर समेट करके यहां से फरार होगे अब आप बताईए कि लड़की के परजनों पर क्या बीत रही होगी नावाली के लड़की को लेके भागा गया है और सहरसा पुलिस लगाता सराब या अन जो है जमीन का मामला ऐसे तमाम मामले में पुलिस वाले लगे रहते हैं जिसमें धनकी हुआ ही हो आम जनता की चिंता सहरसा पुलिस को नहीं है अगर इस मामले में जल्दी से कोई ठोस कारवाई नहीं होती है लड़की की शोकुसल बरामतगी नहीं होती है तो आप अभी कोछ चोग जाम देख रहे हैं ना आने वाले समय में आप पूरा सहरसा जिला मुख्याल में महाजाम देखिएगा और पुलिस के खिलाब उंग इसे उगृ प्रदर्शन का जो है सहरसा गवाह बनेगा हर संभप परियास किया नियुक्यक्त कुण करेंगे प्रियास करेंगे अज़िए लोगों को जाम लगा नहीं की नोबत नहीं आएगी अब लड़की को तो तलासना पुलि करवाई तोटा करवे कि कर नहीं कर दो कर जाम हट गया करवार लिए हक जाम नहीं आता है जाम हट अधिकर इमाबी हाट हॉट प्रवाना परेगा वर्दी आप वाने हुए है